हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अक्टूबर से लेकर टेंथ अक्टूबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं page of pentacles and triumph success. तो देखिए, पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं पैसे, मनी, फाइनेंसेस से रिलेटेड किसी भी तरीके के किसी भी लेवल पे गेन की बात करता है, कहीं अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ की बात करता है, कहीं अच्छी चीज़ों के आने की बात करता है। लेकिन देखिए, ये पेज का कार्ड है तो कहीं बहुत बड़ा गेन होता हुआ नहीं दिख रहा है, कहीं बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आती हुई नहीं दिख रही है। छोटी मोटी सी चीज़ें या फिर मैं कहूँगी कि छोटी मोटी सी अच्छी चीज़ें या फिर अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ इस वीक आप लोगों के लिए स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। लेकिन देखिए, जब भी भी पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आता है, हम यही कहते हैं कि जो भी छोटी मोटी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए इस वीक आ रही है, अगर इसके ऊपर आप बहुत डेडिकेशन, बहुत डिवोशन के साथ काम करते हैं तो फ्यूचर में ये काफ़ी बड़ी हो सकती है या फिर काफ़ी अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में ला सकती है। और दूसरी बात देखिए, पेजेस टैरो में कहीं मैसेजेस की बात करते हैं, फ़ोन कॉल की बात करते हैं, तो किसी भी news, phone call, message, email का अगर आप वेट कर रहे थे तो वो भी आपको इस वीक मिलता हुआ दिख रहा है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अपने करियर, अपनी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड या फिर इन जनरल भी कोई स्किल आप अपडेट कर रहे हैं, किसी तरीके की नॉलेज भी आप इस वीक गेन करना चाह रहे हैं, कोई इन्फॉर्मेशन या फिर किसी चीज़ से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन भी आप जानना चाह रहे हैं। और नीचे देखिए, ट्रायम्फ सक्सेस का कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत कंफ्यूज थे, आपको नहीं समझ में आ रहा था कि कैसे आप चीज़ों को डील करें, उसी से ही रिलेटेड कहीं एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। या फिर हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ के लिए आप फाइट कर रहे थे, स्ट्रगल कर रहे थे, तो साथ ही साथ इस वीक उसी से ही रिलेटेड आपको एक सक्सेस मिलती हुई दिख रही है, उसी से ही रिलेटेड कहीं किसी लेवल पे एक अचीवमेंट भी रहती हुई दिख रही है।
और बहुत ही फोकस के साथ, बहुत ही अगेन मैं कहूँगी क्लैरिटी के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, अपने गोल, अपने मकसद के डायरेक्शन में आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of cups and awareness. तो देखिए ये दोनों बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। टेन ऑफ कप्स का कार्ड फैमिली का कार्ड होता है, कहीं इंजॉयमेंट का कार्ड होता है, लव हार्मनी का कार्ड होता है। तो इस वीक हो सकता है कि आप अपने क्लोज वंस, लव्ड वंस के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ आप सेलिब्रेट कर रहे हैं या फिर कोई सेलिब्रेशन, कोई गेट टुगेदर, कोई रीयूनियन इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है, जहां पे आप बहुत इन्वॉल्व हो रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं और फिर से मैं कहूँगी आप इंजॉय कर रहे हैं। कहीं ईटिंग, ड्रिंकिंग, मैरी मेकिंग पे इस वीक फोकस रह सकता है। आप अपने लव्ड वंस के साथ किसी वेकेशन पे या तो जाना चाह रहे हैं या फिर कोई वेकेशन प्लान कर रहे हैं। अगेन देखिए किसी भी तरीके का एक गेट टुगेदर, रीयूनियन, सेलिब्रेशन मुझे रहता हुआ दिख रहा है। कहीं आप नटशेल में अपनी फैमिली, अपने क्लोज वंस के साथ एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। आपको किसी चीज़ के लिए एक अप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन भी अपने लव्ड वन से मिलता हुआ दिख रहा है। और नीचे देखिए अवेयरनेस का कार्ड, कहीं टैरो में मैजिशियन का कार्ड होता है और मैजिकल एनर्जीज़ की बात करता है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में कहीं एक मैजिक किसी भी लेवल पे या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर खुद के अंदर ही जो मैजिकल पावर्स हैं। और मैंने हमेशा कहा है कि हम सबके अंदर एक मैजिकल पावर है, हम सब लोग मैजिकल बीइंग्स हैं, उसको आप रियलाइज़ करते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए कोई विश, कोई डिज़ायर आपकी बहुत टाइम से थी, या तो वो मैनिफेस्ट हो रही है या फिर उसको कैसे आप मैनिफेस्ट करें, कैसे आप उसको रियलिटी में बदलें, उसके ऊपर आप फोकस कर रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव ले रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड जो भी स्किल्स, जो भी टैलेंट्स, जो भी पोटेंशियल आपके अंदर है आप उसको यूज़ कर रहे हैं। और देखिए Pisces, मैंने हमेशा कहा है कि हम सब लोग मैजिकल बीइंग्स हैं, हम सुप्रीम सोल का हिस्सा हैं और उस हिसाब से अगेन हम सोल हैं और उस हिसाब से फिर से मैं कहूँगी कि हम सब के अंदर मैजिकल पावर्स हैं। लेकिन होता क्या है ना, जब हम मिरर देखते हैं, शीशा देखते हैं, तो हमें सोल नहीं दिखती है, हमें बॉडी दिखती है और हम मानने लगते हैं कि हम बॉडी हैं और हमारी भी पावर्स या फिर हमारी भी कैपेबिलिटीज़ लिमिटेड हैं, लेकिन ये सच नहीं है। तो देखिए इस वीक जो लोग किसी भी चीज़ को लेके डाउटफुल हो रहे हैं या जो लोग बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं कि भाई कैसे आप अपनी विश को मैनिफेस्ट करें, तो अवेयरनेस का कार्ड कहता है कि अपने अंदर की मैजिकल पावर्स को आप रियलाइज़ करें और उसको आप यूज़ करें। ऐसा आप करते हैं तो जो भी आप चाहते हैं उसको डेफिनेटली आप अचीव कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए शेप शिफ्टर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है transform and unveil your gifts. तो देखिए, जो मैं आपको अभी कह रही थी वही ये कार्ड भी आपको गाइडेंस दे रहा है कि हम सब के अंदर बहुत ज़बरदस्त एक पावर है, या मैं कह सकती हूँ मैजिकल पावर है, और उसी को ही अनवील करने की ज़रूरत है। तो देखिए, फिर से मैं कहूँगी कि जो चेंज आप अपनी लाइफ में लाना चाह रहे हैं डेफिनेटली वो चेंज आप ला सकते हैं, लेकिन अपनी स्किल्स को, अपने टैलेंट्स को, अपने पोटेंशियल को रियलाइज़ करने की ज़रूरत है और उसको कहीं यूज़ करने की ज़रूरत है और कहीं उन्हीं को ही माइंड में रखते हुए अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो राशि का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।